कब्रिसे पुलिस ने निकाला शव एक साल बाद मुर्दा खोलेगा मौत का राज जारखंटाई कोट के आदेश पर राची में मंगलवार को एक कब्रिस्तान की कब्र खोदी गई दरसल राहुल मिंच नाम के एक युवक की मौत एक साल पहले हुई थी मौत संदिक परिस्थीतियों में हुई थी इस वजह से परीजन कोट चले गया कोट के आदेश के बाद राहुल मिंच के शव के अउस्तेशों को कब्रिस्तान से निकाला गया राजी के मौराबादी इलाके के सर्टाज निवाजी राहुल मिंज की मौत संदिक पलिस्थीतियों में 2 जून 2022 को ही हो गई थी इसके बावजूत सौख को दफना दिया गया राहुल दिली इन्वर्सिटी का स्टूडेंट रहा था और पतियों की परिशाओ की तयारी कर रहा था राहुल की बहन कुसु मिंज ने राहुल की हत्या की आश्शंका जताते हुए चार्च की मांग को लेकर हाई कोट मी याचिका ताखिर की इसकी सुनवाई करते हुए कोट ने शौके और शेसों की फॉलिस की चार्च का आदेश दिया था कोट के ही आदेश पर पीती दसमे को राची के लाल भूर ठाने में एफ आयार दर्जगर पुलिस ने चार्च शिरू कर दी मंगलवार को मजिस्टेट की मौजूदगी में पुलिस ने शौके और सेशों के सब्लिस्तान से बाहर निकाला वही में तक की बेहन कुसुम मिंच के अनुसार राहुल बीते साल दो जून को अपने कुछ दोस्तों के साथ एक शादी समहारों में गया था महा उसकी मौथ हो गई घरवालों को बताया गया कि जारस अरापीने के वज़ा सिर्थ की मौथ हो गई थी घर के लोग अचानक कोई मौथ को लेकर आशांकित थे लेकिन उस वक्त शौद दफ ना दिया गया था बाद में कुसुम को कुछ है तिस्ताक्ष मेले जिससे यह संदे हुआ कि उसकी हत्या साजिस को वक्त की गई है उस उनका कहना है कि जमीन हड़पने की नियत से हत्या का संदे है तो उसी के वज़े से हम लोग कंप्रीन कर रहा थे और कोट का ओडर नहीं यह था कोट का ओडर था कि एफायर करिए तो उसी में पुलिस लोग को जबाब देना है तो उसी पर यह कारवाई चल रही है यह आप जात्या हुई है सर देखे बिल्कुल स्वास्त था कुछ भी निवात हो उसको और वहां पर से साधी में सेलिबरेट करने गया था साधी में गया था और अचानक से पता चल रहा है कि ऐसा हो गया और उस में मतलब बॉडी का सिंटम से कहीं नहीं लग रहा था कि ओवर दिंक के वज़े से हो रहा है क्या हो रहा है जीफ थोड़ा से बाहर निकला हुआ था और दाथ ये जौ लाइन उसका फ़र टाइब था लेकिन उस वक्त हरवारे लोग भी इतना इसको सीरस्ती नहीं ले पाया और बाकी लोग यतना अफ़ा पहनाया ना कि खुद से हुआ है ड्रिंक के वज़े से हुआ है जो ही रीजन बता है लेकिन हाँ बाद बाद में इसके बारे में हमनों को दिर दिरे बता चला और बता चला तो लोग काना फुसी करते बताए हैं कि मतलब किसी का काम है हट्ता किया गया है झाल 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 झाल